जय हिंद, आप देख रहे हैं माय यूट्यूब चैनल को। आज की वीडियो में हम लोग देखने जा रहे हैं Facisim एंड Nazism. ये दोनों टॉपिक्स हम एक ही वीडियो में कवर करेंगे, दोनों को अलग अलग वीडियो बनाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दोनों जो टॉपिक है बिल्कुल सिमिलर है, बिल्कुल सिमिलर है। और ये देख लीजिए, ये आपको इनको तो जानते होंगे, छोटे मुछ वाले चाचा को, हिटलर है। और अच्छा, ये Facisim को हिंदी में फ़ासीवाद कहते हैं, तो फांसी मतलब वो वाला फांसी नहीं। तो चलिए दोनों को एक करके देख लेते हैं। Mussolini एंड हिटलर का आप पिक्चर देख ही लिए, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हाँ, आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगा कि आप पुराने वीडियोस ज़रूर देखा करिए, जैसे कि वर्ल्ड वार वन वो ज़रूर देखिएगा, एंड रशियन रेवोल्यूशन भी थोड़ा बहुत देख लीजिएगा, क्योंकि वीडियो का जो टॉपिक्स है ना एक दूसरे से कनेक्टेड रहता है, लिंक रहता है, तो चीज़ें समझ में ज़्यादा आती है। बहरहाल ये चीज़ें मैं हर वीडियो में बोलता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ। और हाँ, इसका नोट्स चाहिए तो टेलीग्राम पे भी आपको मिल जाएगा, लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को। Facisim in Italy. Facisim in Italy क्या है, इटली में फ़ासीवाद क्या है? तो Facisim का वर्ड मीनिंग समझते हैं पहले। ये देखिए, फैसिस, फैसिस एक इटली वर्ड है और इस वर्ड का मतलब होता है, फैसिस का मतलब होता है मतलब सभी चीज़ों पर सिर्फ एक का अधिकार होना, मोनार्की आपने बहुत सुना होगा। तो ये फैसिस्ट जो है ना एक इटली वर्ड है, इसका मतलब होता है सभी चीज़ों पर राज्य का नियंत्रण होना, अधिकार होना, बाकी कोई नहीं, सिर्फ एक का अधिकार होगा। तो ये फासिस्ट एक इटली वर्ड है, ध्यान में रखिएगा। चलिए मेन टॉपिक पे आते हैं। सबसे पहले Facisim हो जाए या Nazism हो जाए, दोनों टॉपिक करेंगे आज, तो आपको इसका बैकग्राउंड समझ में आना चाहिए। ये Facisim एंड Nazism जो विचारधाराएं हैं, ये जो आइडियोलॉजी है, ये आया क्यों और ये आने का कारण क्या है, तो वो समझते हैं। सबसे पहले आपको फर्स्ट वर्ल्ड वार आपने देखा होगा, सुना होगा, जिन्होंने वीडियो नहीं देखा फिर भी आप ध्यान दीजिए। फर्स्ट वर्ल्ड वार जब होता है, central power versus allies power, दो टीम में लड़ाइयाँ होती है, जिसमें अलाइज पावर जीत जाती है। और एलाइज पावर जीत जाती है तो एलाइज पावर में इटली भी एलाइज पावर में साथ दे रहा होता है, तो अल्टीमेटली इटली भी जीत जाता है क्योंकि ये एलाइज पावर की तरफ था। है जैसे एलाइज पावर में अमेरिका थी, इंग्लैंड थी, तो और, और भी सारी कंट्रीज थी, फ्रांस वगैरह। तो जब ये फर्स्ट वर्ल्ड वार ख़त्म होता है तो बहुत सारी चीज़ें होती है, ट्रीटी ऑफ वर्साइज वगैरह। आप एक चीज़ नोटिस करेंगे, फर्स्ट वर्ल्ड वार ख़त्म होगा तो सबसे ज़्यादा डेवलपमेंट जो होता है अमेरिका में होता है। अमेरिका कंट्री जो है ना, एक ऐसा बूस्ट आता है, सबसे ज़्यादा डेवलपमेंट के मामले में अमेरिका सबको पीछे छोड़ देता है। इकोनॉमी इसकी बहुत तगड़ी हो जाती है। और वो बात अलग है कि ये आगे चल कर के अमेरिका में ही इकोनॉमिक डिप्रेशन आता है। पिछला वीडियो मैंने economic depression, the great depression, महामंदी वाला वीडियो बनाया था। एक अमेरिका में महामंदी कैसे आता है वो देख लीजिएगा।
तो वो बात अलग है। लेकिन फर्स्ट वर्ल्ड वार के जस्ट बाद कुछ सालों में अमेरिका इतना डेवलप करता है कि इसका कोई मतलब मुकाबला ही नहीं है। और दूसरी तरफ Germany, Germany पे इतना अत्याचार करा एलाइज पावर वालों ने, फ्रांस ने, यूके ने और अमेरिका ने, कि Germany का जो हालत था ना बद से बदतर हो गया। ये सेंट्रल पावर की तरफ से Germany लड़ रहा था और ये फर्स्ट वर्ल्ड वार में हार चुका था, क्योंकि सेंट्रल पावर ही हार चुकी थी, तो इसका टीम हार गया तो ये भी Germany भी हार गया, तो ये हार गया तो ऊपर से ये बर्बाद कर दिया गया है इन सभी एलाइज पावर के द्वारा। और आपने ट्रीटी ऑफ वर्साइल्स भी मैंने आपको बताई थी कि इनको Germany को ऐसा कहा गया था कि आप 1000 सैनिक से ज़्यादा नहीं रख सकते हैं। और दूसरा पॉइंट इन्होंने ये कहा था, ये फर्स्ट वर्ल्ड वार में अमेरिका हो जाए, मतलब एलाइज पावर की जितनी कंट्री है, America, France, UK and ETC, सभी का जितना भी इस लड़ाई में खर्चा हुआ है पूरा का पूरा पैसा का खर्च तुम उठाएगा। इंग्लैंड का जितना खर्चा हुआ है इस लड़ाई में, अमेरिका का जितना खर्चा हुआ है इस लड़ाई में, एंड फ्रांस, अल्टीमेटली फ्रांस का जितना खर्चा हुआ लड़ाई में, सारा का सारा भरपाई Germany करेगा। तो ये दूसरा था ट्रीटी ऑफ वर्साइल्स में। आपने इसलिए मैंने बोला ना फर्स्ट वर्ल्ड वार वाला वीडियो जरूर देखिएगा। तो इस तरह से Germany को बर्बाद कर दिया जाता है। और nazism in Germany आने का मुख्य कारण यही बनता है, ठीक है। इस तरह से अत्याचार हो रहा था तो वहाँ पर हिटलर फिर आते हैं Germany में और nazism लाते हैं। अब चलिए टॉपिक को समझते हैं एक एक करके। सबसे पहले हम लोग facisim को अच्छे से समझते हैं। बैकग्राउंड आप समझ गए होंगे कि कितना ज़्यादा अत्याचार हुआ था पूरे देश Germany पे, तो अत्याचार हुआ ही था। तो इस तरह से आपने समझ लिया Germany पे फर्स्ट वर्ल्ड वार में जब हार गया था तो कितना ज़्यादा अत्याचार किया गया था। पैसे भी लिए ऊपर से, इनके जो कोयला वगैरह का जो जगह था वो भी छीन लिया गया। मतलब इकोनॉमी जो था ना, इनको पूरी तरीके से इनका इकोनॉमी चूस लिया गया। किन की तरफ से? फ्रांस हो गया, यूके हो गया, अमेरिका की तरफ से। अब बात करते हैं इटली का क्या कारण है, इटली में जो है ये facisim क्यों आया। तो देखिए इटली में facisim, फ़ासीवाद इसलिए आया, उस समय जब फर्स्ट वर्ल्ड वार चल रहा था तो इटली जो शुरुआत में क्या करा ना, इटली फर्स्ट वर्ल्ड वार में जाना ही नहीं चाहता था। उनका कहना था हमको फर्स्ट वर्ल्ड वार लड़ाई हो रहा है, उस समय देश अपना देखे, हम जाएंगे तो मेरा नुकसान होगा। तो इटली नकार रहा था, बोल रहा था कि हमको फर्स्ट वर्ल्ड वार में जाना ही नहीं है, फालतू में दो लड़ रहा है, बीच में जाएंगे तो हम भी थुरा जाएंगे, तो इसका पहले कहना था। लेकिन वहाँ के जो Mussolini साहब थे उनका सोच ही कुछ अलग था। Mussolini का एक फेमस कोट है, फेमस कथन है, इनका कहना था जो नहीं लड़ता है वो औरत के समान होता है, जो युद्ध में भाग नहीं लेता या फिर हिंसा नहीं करता है वो औरत के समान होता है। मतलब इसके Mussolini के अकॉर्डिंग हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं, लड़ाई वगैरह से दूर रहे तो हम लोग औरत हो गए।
नहीं ना यार, लेकिन ऐसा इसका कहना था Mussolini का। अरे जो Mussolini जो बकलोलवा था ना, ये हिटलर का कॉपी किट कैट किया करता था। सारी चीज़ें हम आपको बताएंगे हिटलर का कॉपी इसने कैसे कैसे करा। देखिए Mussolini का सेम कहना था सबको लड़ना पड़ेगा, जो नहीं लड़ेगा वो औरत के समान है, फिर उसको कार्रवाई की जाएगी। तो ये सबको लड़वाते रहता था। फिर Mussolini ने ऐसा सबके मन में पैदा किया, ऐसा सोच डाला, ऐसा सबको प्रवोक किया कि आपको लड़ना है, और सभी लोग मान भी गए। इनसे प्रभावित होकर के फर्स्ट वर्ल्ड वार में कूद गए और इंग्लैंड वालों ने इसको एक लेपचूस से फुसलाया। देखिए इंग्लैंड वालों ने इसको अपने चंगुल में कैसे फंसाया। इंग्लैंड वालों ने इटली से कहा कि आप हमारे साथ आ जाइए और आप एलाइस पावर में मिल जाइए और सेंट्रल पावर के खिलाफ लड़िए। इंग्लैंड वालों ने ऐसा प्रस्ताव रखा। तो इटली वालों ने कहा कि ऐसा हम क्यों करें, मतलब क्या फ़ायदा होगा ये सारी चीज़। तो इंग्लैंड वालों ने इसको लालच दिया। इंग्लैंड वालों ने कहा अगर आप हमारा साथ देते हैं फर्स्ट वर्ल्ड वार में तो आपको फिर जब ये फर्स्ट वर्ल्ड वार ख़त्म होगा तो आपको कुछ चीज़ें देगी, कुछ जगह, कुछ टेरिटरी आपको मिलेगी, आ, जैसे कि जर कुछ कुछ Germany का पार्ट आपको दे दिया जाएगा, आ, कुछ आपको फ्रांस का पार्ट दे दिया जाएगा, ठीक है, अल्बेनिया वगैरह आपको मिल जाएगा, जितना भी चीज़ है आपको सारा चीज़ मिल जाएगी। तो ये बोला वाओ, तो इटली वाले बोले वाओ यार इतना ज़्यादा प्रॉफिट होगा, ज़रूर भाग लेंगे हम। इटली चल जाता है इंग्लैंड की तरफ से लड़ाई करने। जब फर्स्ट वर्ल्ड वार ख़त्म हो जाता है, नो डाउट इटली भी जीत जाता है क्योंकि एलाइस पावर ही जीत गया, तो इटली का भी जीत हुआ एक, एक तरह से। तो जब ये फर्स्ट वर्ल्ड वार ख़त्म होता है, एलाइस पावर जीत जाती है, इंग्लैंड जीत जाता है, फ्रांस जीत जाता है, Germany जीत जाता है, इटली भी जीत जाता है। और इटली जब जीत जाता है तो ये अपना मांग जो वादा किया था इंग्लैंड कि आपको ज़मीनें देंगे, आपको टेरिटरी देंगे, आपको कुछ जगह देंगे। फिर इटली वाले लोग जो होते हैं, इटली के जो नेता वगैरह होते हैं, जाते हैं पेरिस में जो अधिवेशन चल रहा था, पेरिस में जो मीटिंग चल रहा था वहाँ पे जाते हैं। सारे यूरोप के कंट्री के जो चीफ होते हैं वहाँ पे मीटिंग में बैठे हुए होते हैं। तो इटली का चीफ जो था वो भी गया उस मीटिंग में और उन्होंने बोला इंग्लैंड से कि सर आपने हमसे एक वादा किया था, याद करिए फर्स्ट वर्ल्ड वार जब शुरू हो रहा था तो आपने 1915 में जब हम आपसे ज्वाइन किए थे लड़ाई में, तो आपने हमसे एक वादा किया था कि आप हमें ये जो टेरिटरी है, ये जो जगह है आसपास की, जो देश है, आप हमें गिफ्ट के तौर पर देंगे अगर हम आपका साथ देंगे तो। ये वादा आपका था। इंग्लैंड ने बोला कैसा वादा, कौन सा वादा, मैंने कुछ वादा नहीं किया है। <laughs> मतलब समझ रहे हैं किस लेवल का धोखेबाज, एकदम टोपीबाज इंसान था, सॉरी टोपीबाज देश था इंग्लैंड, ठीक है।
तो इस तरह का धोखेबाजी हुई इटली में, ठीक है। इनसे वादे से मुकर गए। अमेरिका के उस समय के प्रेसिडेंट थे, उन्होंने भी बोला कि इटली ऐसा कुछ नहीं है, कोई वादा नहीं हुआ है। अमेरिका के उस समय के प्रेसिडेंट का नाम था विल्सन। विल्सन ने भी पूरी तरीके से इनके जो इटली की मांग थी उसको नकारा। उसने, उन्होंने कहा ऐसा हमने कब कहा था, नहीं कहा था। तो <laughs> इटली वालों को जब धोखा मिला तो अंदर ही अंदर बहुत ही ज़्यादा हर्ट हुआ बेचारी को, बोला ये तो सबसे बड़ा धोखा हुआ। इनका कहना था इटली वालों का, बताइए सर आप जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर लड़ रहे थे तो हमने आपका साथ दिया, ठीक है, आपको जीतने में हेल्प करी, अब आप जीत गए हैं तो आप वादे से वो कर रहे हैं, बिना मतलब का लड़ाई करा। लड़ाई में हमारे देश का जो इकोनॉमी है वो भी डूबा, क्योंकि लड़ाई में तो इनको भी थोड़ा थोड़ा कष्ट होगा ना यार। उधर से जर्मनी इसको बहुत पीटा, इटली को तो बहुत पीटा यार, इटली का इकोनॉमी भी गया और ये अपना लालच के चक्कर में ये इंतजार कर रहा था कि देश मिलेगा उससे इकोनॉमी वगैरह मेंटेन कर लेंगे, जो भी लड़ाई वगैरह में हमको प्रॉब्लम हुआ है, क्षति हुआ है, जो भी लॉस हुआ है, ये सारी चीज़ें से जब ये इंग्लैंड वाले गिफ्ट देंगे उससे कंप्लीट कर लेंगे, मेंटेन कर लेंगे, रिकवर कर लेंगे। लेकिन ऐसा हुआ नहीं, तो इनको तो डबल लॉस हो गया ना। ये लड़ाई में लड़े, इनको उसमें भी घटा हुआ, क्योंकि इसको लड़ाई में लड़के फ़ायदा क्या हुआ, कुछ नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा घाटा ही हुआ। यही सब प्रॉब्लम के कारण वहाँ की जो आम जनताएं थी काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गई। वहाँ के जो राजनेता थे इटली के, वो भी कहने लगे ये तो बहुत बड़ा धोखा है, ज़रूर इसका बदला लिया जाएगा। सारे लोग इससे प्रभावित हो जाते हैं, ठीक है। और उसके बाद यही प्रभाव बनते बनते एक फ़ासीज़्म की विचारधारा ले आती है। और हाँ, एक चीज़ याद रखिएगा, ये जो इंग्लैंड ने इटली से वादा किया था कि आपको फर्स्ट वर्ल्ड वार जब जीत जाएंगे तो आपको इतनी ज़्यादा ज़मीनें देंगे, वो कौन से ट्रीटी के तहत, कौन से संधि के तहत किया था? तो ट्रीटी ऑफ लंदन के तहत इन्होंने ऐसा वादा किया था इटली से। लेकिन फर्स्ट वर्ल्ड वार जैसे ख़त्म होता है तो वादे से मुकर जाते हैं। तो ट्रीटी ऑफ लंदन याद रखिएगा, ओके। तो ये सब कारण से जो प्रतिक्रिया थी, प्रोटेस्टेंट लोग प्रोटेस्ट करने लगे, सब सारी नीतियों का, इंग्लैंड का, अमेरिका का बहिष्कार करने लगे। और इसी कारण से बहुत सारी शक्तियाँ, बहुत सारे शक्तियाँ में जैसे कि Facisim वगैरह पनपने लगी, और ये पनप करके आगे चल के इटली का आगे का समय, फ्यूचर तय करती है। और इटली एक और बात पे गरमाया हुआ था, इनके साथ सबसे पहले लड़ाई करी तो इनको लड़ाई में कोई फ़ायदा नहीं हुआ, ऊपर से लॉस हुआ। दूसरा, इनसे धोखा किया गया, बाधा से मुकर गया इंग्लैंड। तीसरा, इन जो जीता था इसने फर्स्ट वर्ल्ड वार, तो इनने इटली वालों ने एक जगह पर कब्जा किया था, ठीक है, अल्बेनिया पर इन्होंने कब्जा करा था। तो फिर क्या होता है, फर्स्ट वर्ल्ड वार जैसे ही ख़त्म होता है तो अभी ये अल्बेनिया पे कब्जा इटली ने किया था ना, जैसे ही फर्स्ट वर्ल्ड वार ख़त्म होता है इंग्लैंड वाला अल्बेनिया भी ले जाता है, बोलता है अल्बेनिया मेरा है, तुम्हारा नहीं है इटली, ठीक है।
अल्बेनिया हमको दे दो। बेचारा एक जगह जीता था इटली, वो भी लेकर चल गया। अब ये इससे बात पे, अब इस बात से भी गुस्सा था इटली वाले। यही सब कारणों से जो इटली में था भुखमरी, बेरोजगारी, इकोनॉमिक डेवलपमेंट पूरी तरीके से तहस नहस हो गई, ठीक है। लड़ाई में बहुत सारा इकोनॉमिक, फर्स्ट वर्ल्ड वार में इनका बहुत सारा इकोनॉमिक ख़राब हुआ और इकोनॉमी का रिकवरी फिर नहीं हो पाया। यही सब कारण से फिर क्या होता है, वहाँ पे कम्युनिस्ट पार्टी, सोशलिस्ट पार्टी बनने लगती है, ठीक है। कम्युनिस्ट पार्टी की विचारधारा कहाँ से आती है? रशिया वाले लोग से आती है। रशियन रेवोल्यूशन आपने पढ़ा है ना, रशियन रेवोल्यूशन का जो बेस था कम्युनिस्ट पार्टी की ही तो था। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर पनपने लगती है। सोशलिस्ट लोग, नेशनलिस्ट लोग, राष्ट्रवादी लोग, विचारधाराएं, मतलब बहुत सारे लोग फिर आगे आते हैं देश को अच्छा बनाने के लिए। तो इटली में यह सारी चीज़ें पनपने लग जाती है, जिनमें से एक होता है फासिस्ट पार्टी। फासिस्ट पार्टी के आइडियोलॉजी को ही हम लोग Facisim बोलते हैं। फिर आगे चल कर के इलेक्शंस होता है सोशलिस्ट पार्टी और अदर पार्टीज़ के बीच। फिर आगे में ये सारे इलेक्शन के बाद लास्ट में पिक्चर में जो आता है सोशलिस्ट वगैरह को हटाओ, फिर आता है फासिस्ट पार्टी लास्ट में। लास्ट में फासिस्ट पार्टी का जो मेन हीरो होता है Mussolini होता है। तो मैंने आपको एक वीडियो की शुरुआत में पिक्चर दिखाई थी, ये रहा, ये ये जो टकला है यही है कौन, Mussolini. और ये बोल सकते हैं ये जो टकला है ना, ये इसका चमचा है, जो ये कहेगा वही ये करेगा। और इसकी जो दिमाग थी, इसका दिमाग बड़ी खतरनाक था और इसी का दिमाग का कॉपी कैट ये किया करता था। मतलब ये जो करेगा ना वही सारा चीज़ ये अपने इटली में लागू करता था। ये इधर अपना Germany में चीज़ लागू करता था, इसी का देखा इसकी ये इटली में अपना वही सारी चीज़ें करता था। कॉपी कैट था Mussolini. और उन्हीं का नाम यहाँ पर लिखा गया है उन्नीस सौ उन्नीस बेनिटो Mussolini पूरा नाम। इटालियन फासिस्ट पार्टी 1919 में इसकी स्थापना करी जाती है। 1921 में एक इलेक्शन होता है जिनमें 35 सीट्स इनको इलेक्शन में ज़्यादा मिलती है, जिसकी वजह से ये फासिस्ट पार्टी के जो Mussolini है वो इलेक्शन जीत जाते हैं। Mussolini जो था बहुत ही मतलब एक बोल सकते हैं इनको दो चीज़, दो तीन चीज़ों से बहुत ज़्यादा इनको नफरत था। पहला तो कम्युनिस्ट, कम्युनिस्ट वाला जो विचारधारा था उससे इसको बहुत ही ज़्यादा नफरत था। दूसरा लोकतंत्र, डेमोक्रेटी से इसको बहुत ज़्यादा नफरत था। और थर्ड में इनको जो है ना अहिंसा से बहुत ज़्यादा नफरत था। इनको लड़ाई वगैरह में मन लगता था, जो लड़ाई नहीं करते थे उन लोगों से इनको नफरत था। तो Mussolini को मेजर तीन चीज़ों से नफरत था। और भी चीज़ें थी। पहला क्या मैंने बताया, कम्युनिस्ट इनको पसंद नहीं था। और दूसरा मैंने बताया डेमोक्रेटिक इनको नहीं पसंद था। थर्ड मैंने बताया इनको जो है जो लड़ते नहीं है वो नहीं पसंद थे, इसीलिए फासिस्ट पता था। डेमोक्रेटिक में ऐसा नहीं है, हर इंडिविजुअल स्टेट का हर पार्टी होगा, सीएम हो गए सभी स्टेट्स के अलग अलग। डेमोक्रेटिक बहुत लेंदी चीज़ हो जाता है, लेकिन फासिस्ट में सिर्फ एक पार्टी और एक नेता जो कि था Mussolini, ये इसलिए डेमोक्रेटिक को हेट करता था। और जो लड़ाई वगैरह में भाग नहीं लेते थे उसे इसलिए हेट करता था क्योंकि इनका ऐसा विचारधारा ही था कि लड़ाई के बिना हमारा जो इटली है आगे नहीं बढ़ सकता है, हमारा इटली डेवलप नहीं कर सकता है। अगर हम अपना इटली को डेवलप करना चाहते हैं तो लड़ाई में भाग लेना पड़ेगा, सबको लड़ना पड़ेगा। और इस सभी विचारधारा से ना वहाँ के इटली के जो युवा थी, हमारे जैसे युवा काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुई, Mussolini के गुण गाने लगी और युवा Mussolini का साथ देने लगे। और Mussolini का जो पार्टी था दिन पर दिन बड़ा होते गया क्योंकि लोग जुटते गए पार्टीज में। इसमें इनके पार्टीज में ना सिर्फ विद्यार्थी स्टूडेंट्स जुड़े, साथ ही साथ बड़े बड़े बिजनेसमैन जुड़े। अब बड़े बड़े बिजनेसमैन जुड़ेंगे तो बड़े बड़े बिजनेसमैन के फॉलोअर्स होते हैं, वो भी अपने बिजनेसमैन के जहाँ पे जुड़े वो भी वहाँ पर जुड़ जाएंगे। किसान भी इनके पार्टी में जुड़ते गए, बहुत सारे लेबर्स भी इनके पार्टी में जुड़ते गए। तो लेबर्स, किसान, स्टूडेंट्स, बड़े बड़े बिजनेसमैन, इंडस्ट्रीज लोग, सभी लोग इनका साथ दे दिए क्योंकि शुरुआत के दस सालों ने इनमें काफ़ी ज़्यादा अच्छे काम करे। अच्छे कामों में जैसे कि बहुत सारे धनी लोग हैं, कैपिटलिस्ट लोग हैं जिनके पास बहुत ज़्यादा धन है, बहुत ज़्यादा खेत है, सौ बीघा है, किसी के पास मिलियनों में डॉलर वगैरह है। तो उन लोगों को क्या किया, जिनके पास बहुत ज़्यादा धन थी उनका पैसा अस्सी पचासी परसेंट पैसा उनका छीन लिया Mussolini, और उस पचासी परसेंट पैसा को गरीबों में बांट दिया। ठीक है, मतलब इक्वल कर दिया सभी को, कोई अभी राजा नहीं, कोई गरीब नहीं, सभी के पास समान पैसा होगी। तो ये वहाँ की जनता बोली अरे वाह, बहुत अच्छा काम कर रहा है ये, ये तो हम लोग गरीब के लिए बहुत अच्छे लोग हैं, ये मतलब पैसा दे रहा है और जिसके पास बहुत ज़्यादा पैसे हैं उससे पैसा लेकर के गरीबों में बांट रहा है, तो बहुत अच्छा काम कर रहा है Mussolini. इसीलिए Mussolini का धीरे धीरे समर्थन बढ़ने लगा, लोग इसके साथ आने लगे। ठीक है, और Mussolini ने और भी कामें करी, अच्छे अच्छे कामें जिससे लोग प्रभावित हुए और इनके साथ जुड़ते गए। जैसे कि, कि कोई भी इंडस्ट्री हो गई, कोई फैक्ट्री हो गई, वहाँ पे बोला कि मजदूर को भी अधिकार होगा। ऐसा नहीं है कि मजदूर सिर्फ काम करेंगे, मजदूर का भी कुछ अधिकार होगा, मजदूर भी कुछ डिसीजन ले पाएंगे जो बड़े बड़े फैक्ट्रीज है उसमें। तो इनका ये अधिकार जो मिला मजदूरों का, अगेन मजदूर लोग खुश हो गए, बोले पहले हम सिर्फ काम करते थे, अभी हम डिसीजन भी ले सकते हैं, अधिकार मिल गया, तो मजदूर लोग और अंदर ही अंदर खुश हुए। ठीक है, इसलिए फिर Mussolini का साथ देने लगे, फासिस्ट पार्टी का साथ जुड़ने लगे और आठ घंटे जो था मिनिमम काम कर दिया गया। मजदूरों को कहा गया कि आप लोग अब आठ घंटे ही काम करेंगे, ज़्यादा आपको काम करने की ज़रूरत नहीं है, अब आठ घंटे काम करिए फिर आराम करिए। तो ये सारी चीज़ें स्ट्रेटजी थी जो प्रभावित करी वहाँ की इटली की आम जनता को और फासिस्ट पार्टी में सभी जुड़ते गए एक एक करके।
और Mussolini को तो डेमोक्रेटिक खराब लगता ही था, इनको कानून वगैरह से सख्त नफरत था। और जैसा Facisim है वैसा ही Nazism है। आपको Nazism में पढ़ाऊंगा अभी थोड़ा देर बाद, पहले जो यहाँ पर चीज़ें लिखी गई है वो देख लेते हैं एक बार। चूँकि मैंने सारी चीज़ें आपको ऑलरेडी बता दी, जितना मैंने अभी बोला बीस मिनट में सारी चीज़ें आपको मैंने कवर कर दी ऑलरेडी, वही सारी चीज़ें लिखी रही है यहाँ पे। देखिए the unification of Italy का भी लेक्चर मैंने डाल दिया था। Unification of Italy was only completed अट्ठारह सौ सत्तर। However new state suffered from economic, मैंने बताया था इकोनॉमिक कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। उसके बाद फर्स्ट वर्ल्ड वार जो चला था कब से कब तक चला, चार सालों तक चलता है फर्स्ट वर्ल्ड वार, उन्नीस सौ चौदह से लेकर के उन्नीस सौ अठारह तक, ठीक है। और इसमें ये इटली भी भाग लेता है एलाइस पावर की तरफ, और इसमें वर्साइल सेटलमेंट होता है, बहुत सारे जो इंग्लैंड ने वादा किया था वो सारी चीज़ें मुकर जाता है, जो कि बहुत ही बिटर होता है, बहुत ही ख़राब होता है, ओके। और उसके बाद हम लोग देखते हैं उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ बाईस में क्या होता है। बिटवीन उन्नीस सौ उन्नीस एंड उन्नीस सौ बाईस there were five different government, जैसा कि मैंने बताया ना, सोशलिस्ट, नेशनलिस्ट, कम्युनिस्ट, फैसिस्ट वगैरह आने लगे, विचारधाराएं नए नए पनपने लगे, वही सारी चीज़ें हैं। इनकैपेबल मतलब पांच गवर्नमेंट तो थी लेकिन सारे के सारे इनकैपेबल थी, सारे के सारे बकलोल थी। सिचुएशन के अकॉर्डिंग इन्होंने डिसीजन नहीं लिया। जो सिचुएशन ख़राब है तो उसको अच्छा करने के लिए डिसीजन लेना चाहिए था ना। पाँच पाँच गवर्नमेंट थी उस टाइम पे उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ बाईस तक, लेकिन किसी ने नहीं लिया। डिसीजन लेने वाला सिर्फ एक था Mussolini, और लोगों ने Mussolini के पार्टी में इसलिए जुड़ते गए क्योंकि इन्होंने शुरुआती के दस साल बहुत अच्छे काम करे थे। तो उन्नीस सौ उन्नीस में Mussolini अपने फासिस्ट पार्टी का गठन करता है और इलेक्शन जीतता है उन्नीस सौ इक्कीस में पैंतीस सीटों से। उसके बाद अगला लाइन देखिए, at the same time there seem to be a real danger. Danger समझते हैं ना भाई। लेफ्ट विंग और रेवोल्यूशन क्या है, यहाँ पर देखिए लेफ्ट विंग और रेवोल्यूशन क्या है। तो उस समय क्या था, जब ये फासिस्ट पार्टी बन गई, फासिस्ट पार्टी Mussolini जो लोगों के लिए काम कर रही थी, दस साल इन्होंने लोगों के लिए काम किया, तो फासिस्ट पार्टी में एक अधिवेशन होता है और उस अधिवेशन में बहुत सारे लोग भाग लेते हैं, ठीक है, एक हज़ार से ज़्यादा लोग भाग लेते हैं, और उस भाग में आम जनता कुछ मांगे रखती है, और कुछ मांगे किनसे रखती है, अपने Mussolini से मांगे रखती है। अधिवेशन का जो हेड थे यही थे, तो इनसे ही मांगेंगे ना, तो अपने मांगे रखती है। तो Mussolini जो है अपने पांच मंत्री का एक ग्रुप बनाता है, और वहाँ के जो राजा थे उस समय के, उस समय के जो इटली के राजा थे किंग विक्टर इमैनुअल थे, ठीक है, किंग विक्टर इमैनुअल उस समय इटली के राजा थे। तो ये जो इनके पांच अधिकारी इन्होंने नियुक्त किए थे। Mussolini ने इनसे मांगे करी कि जो चीज़ें मांगी जा रही है वो पूर्ति करिए। तो किंग विक्टर इमैनुअल जो थे इनकी मांगों को रिजेक्ट कर देते हैं, बोलते हैं ऐसा कुछ नहीं हो रहा, मैं नहीं कर रहा आपकी मांगों को, कुछ भी बोलेंगे हमें मानते जाएंगे क्या। Mussolini इस बात से काफ़ी ज़्यादा दुखी हुआ, दुखी नहीं बल्कि काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हुआ। फिर ये लेफ्ट विंग रेवोल्यूशन करना चाहा। Mussolini ने अपने साथियों के साथ, बहुत सारे हजारों लोगों के साथ इन्होंने रोम चला गया। देखिए लेफ्ट विंग रेवोल्यूशन जो है रोम में हुआ था, यहाँ पर लिखा भी हुआ होगा left wing revolution strikes riots, कहाँ पे, march in Rome, march in Rome. बहुत सारे लोगों से साथ इन्होंने मार्च करा, मार्च मतलब रोम गया और वहाँ के डाकघरों पे, रेलवे स्टेशन पे, बहुत ज़्यादा मतलब दो तीन जगह जो मेन मेन थी वहाँ पे इन्होंने कब्जा कर लिया। और जब कब्जा कर लेंगे तो वहाँ के जो विक्टर एमेनुअल है, किंग है, वो कुछ नहीं कर पा रहे थे। Mussolini ने कब्जा कर लिया इनके आँख के सामने। तो किंग जो था इमैनुअल वो डर गया, बोला बाप रे बाप बहुत खतरनाक है ये Mussolini, ठीक है। फिर ये किंग जो था डर के Mussolini को बोला क्या आप हमारे रोम के प्राइम मिनिस्टर बनेंगे, प्रधानमंत्री बनेंगे? तो इन्होंने क्या कहा, क्यों नहीं, मैं ज़रूर बनूंगा। फिर ये जो है फिर से Mussolini रोम जाता है और अपने कुछ लोगों के साथ जाता है और वहाँ पे जा कर के ये फिर जो ऑफर मिलता है ना किंग के तरफ से कि प्राइम मिनिस्टर बनेंगे, फिर जाके आगे चल के प्राइम मिनिस्टर बन जाता है। प्राइम मिनिस्टर जब बन जाता है तो फिर सिर्फ आगे चीज़ें देखते हैं प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद ये Mussolini क्या करता है। ओके, और इस लड़ाई में, इस रेवोल्यूशन में कोई खून खराबा नहीं होता है, ध्यान रखिएगा, कोई खून खराबा नहीं। तो 1922 में इनको ऑफर मिलता है, ठीक है, इनवाइट किया जाता है किंग की तरफ से, और 1943 तक फिर ये रहते हैं, ठीक है, 1922 से 1943 तक ये फिर देखभाल करते हैं। अब देखिए Mussolini के पास अब फासिस्ट पार्टी तो उनका था ही, लेकिन उनके साथ पावर नहीं था, वो सिर्फ एक पार्टी था। अभी उनके हाथ में रोम, रोम उस समय इटली का क्या था, राजधानी था, वहाँ का ये बन जाता है हेड। इनके हाथ में पावर अब आ गई, ये पार्टी ना रह करके अब इनके हाथ में बहुत ज़्यादा पावर आ गई, ठीक है। तो पावर आने के बाद ये क्या करता है ना, धीरे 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 ये अपनी सोच में परिवर्तन लाता है ये, और ये आगे चल के तानाशाह बन जाता है, डिक्टेटर बन जाता है, डिक्टेटरशिप ये अपना लेता है। अब ये लोगों के प्रति काम नहीं करता है, अब ये अपना विचारधाराएं अपने काम को करने लगता है, अपने तरीके से इटली को चलाने लगता है।
तो वही सारी चीज़ें यहाँ पर मेंशन भी है। Dictator and attempted to control entire way of life of the Italian people. Italian people के निजी लाइफ को, सारे के सारे इटालियन पीपल के लाइफ को कंट्रोल करने लगता है, अपने तरीके से चलाने लगता है। शुरुआत के 10 सालों ने इन्होंने इतना अच्छा काम किया Mussolini ने कि सारे लोग Mussolini के पार्टी में जुड़ते गए, सारे लोग Mussolini से प्रभावित थे, सारे लोग Mussolini की पूजा कर रहे थे, वाह वाह आपने इतना अच्छा काम किया। लेकिन जैसे ही 10 साल बाद हुआ, इन्होंने डिक्टेटरशिप अपना लेने लगा, डिक्टेटरशिप अपनाया, तानाशाही करने लगा, बदमाशी काम करने लगे, इटालियन पीपल्स पे अत्याचार वगैरह थोड़ा होने लग गया। तानाशाह मतलब तो समझते हैं ना किस तरह का राजा होता है तानाशाह। आगे वे Facisim का जो मीनिंग है वो लिखा गया है, ऑलरेडी मैंने आपको समझा दिया था चीज़ें। Facisim का मीनिंग क्लियर हो गया होगा। Facisim जो है इसको हम लोग मोनार्किज्म भी बोल सकते हैं, ठीक है। मोनार्किज्म, मोनार्किज्म इसलिए बोल सकते हैं, Facisim में भी एक ही लोग इस पूरे देश को चला रहे होते हैं, मोनार्किज्म भी एक ही लोग चला रहे होते हैं, ठीक है। पूरा सभी का नियंत्रण सिर्फ एक का होता है। तो ideology and political system of Benito Mussolini, ये जो Facisim का आइडियोलॉजी है बेनिटो Mussolini का था, which encourage militarism, extreme nationalism. इस आइडियोलॉजी के अंतर्गत मिलिट्रिज्म को, जो मिलिट्री वगैरह था उसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रेफरेंस दिया गया। नेशनलिज्म में भी एक्सट्रीम नेशनलिज्म कर दिया गया। एक्सट्रीम नेशनलिज्म जब कर दिया जाता है कोई भी देश बर्बाद हो जाता है, ठीक है। एक्सट्रीम नेशनलिज्म, देखिए राष्ट्रवाद नेशनलिज्म ठीक है, लेकिन बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम नेशनलिज्म देश को ले डूबता है। तो एक्सट्रीम नेशनलिज्म था। Organising Italy way to right wing hierarchical authoritarian lines fundamentally oppose to democracy, democracy के खिलाफ था, डेमो इनको ये सारी चीज़ें नहीं पस-, पसंद थी। आइडियोलॉजी अप्लाइड, वही सारी चीज़ें इन्होंने अपना आइडियोलॉजी अप्लाइड करा। और ये किसका कॉपी किया करता था? जर्मन के हिटलर का, Adolf Hitler का कॉपी किया करता था। और बाकी चीज़ें मैंने वही लिखी। शुरुआत में इन्होंने पॉपुलैरिटी पाई अपने अच्छे अच्छे काम करके 10 साल, फिर बाद में डिक्टेटरशिप तानाशाह बन जाता है। लेटर ही मेड तानाशाही वाला रूप अपना लेता है, वही सारी चीज़ें लिखी गई है। फिर आगे चल करके ये second world war, second world war में भी भाग लेता है, लेकिन वहाँ पर ये बहुत ही बड़ा बड़ा मिस्टेक्स करता है जिसमें भुगतना भी पड़ता है second world war में। इटली को पता था कि ये अफोर्ड नहीं कर सकता है कोई वार में इन्वॉल्व होने के लिए, वार में इन्वॉल्व होगा तो फिर से इनको नुकसान जरूर होगा। तो Germany जो लड़ रहा था second world war, तो Germany का साथ देने लगता है और फर्स्ट second world war में ये कूद जाता है इटली।
उसके बाद सेकेंड वर्ल्ड वार में इटाल, इटली जो था वो हार जाता है, और हारने के बाद फिर ब्रिटेन जीत जाता है, ब्रिटिश से बड़ी तरीके से आ जाता है और इसके हाथ से जो इनके हाथ में सिसली था वो भी जाता है। और Mussolini को फिर क्या करा जाता है, अरेस्ट कर लिया जाता है 1943 में। अब Mussolini का चैप्टर क्लोज, अरेस्ट हो गया बेचारा, but was rescued by the German. आगे चल के ये जो अरेस्ट हुआ है जर्मन वालों ने इसको फिर छुड़ा लेते हैं, बेल वगैरह करवा देते हैं Mussolini का, रेस्क्यू कर देते हैं। कब? सितंबर 1943 में। देखिए जुलाई 1943 में ये अरेस्ट हुआ था, फिर उसी साल में सितंबर 1943 में Germany इसको छुड़वा लेता है। और सेटअप ए रूलर इन, फिर नॉर्दर्न इटली जो था, इटली का ऊपरी भाग, वहाँ पे फिर से रूलर वगैरह सेटअप करता है Germany. Germany इसमें साफ देता है, Germany के जो सेना हो गए, ट्रूप्स मतलब सेनाएं होती है। और उसके बाद देखिए आगे का समय आता है 1943 में इसको जेल, जेल से छुड़ाया गया। 1945 फिर आता है, अप्रैल 1945 में क्या होता है, British and American troops advance northward through the Italy toward Milan and Mussolini try to escape to Switzerland but was captured and shot dead by the Italian enemies known as partisans. देखिए लास्ट में क्या होता है ना, Mussolini ने शुरुआत के 10 साल बड़े अच्छे काम किए, फिर लेकिन उसके बाद डिक्टेटरशिप तानाशाही अपना लिया। तानाशाही अपना लिया तो वहाँ के जनता भी समझदार हो चुकी थी कि ये पगला गया है Mussolini, कुछ भी कर रहा है हम लोग के खिलाफ, आम जनता के बातें नहीं मान रहा है और आम जनता पे उल्टा सीधा काम कर रहा है। वहाँ के लोग ही Mussolini को आगे चल करके जान से मार देते हैं। वही सारी चीज़ें लिखी गई है, इटालियन एनिमीज, और जान से मार देते हैं, बहुत गंदा मौत मारते हैं इनको, इनकी मार करके खाल उधेड़ करके पूरे नचवाते हैं, नचवाते नहीं, ये मरने के बाद कोई नाचेगा थोड़ी, पूरे एकदम सौ पीस में रख देते हैं। इनकी जो पिक्चर है आप लोग देखिएगा गूगल पे अवेलेबल है, किस तरह से खाल नोच करके इनको मारा जाता है। बात करते हैं Nazism की। ये Facisim खत्म हुआ, Nazism पे आते हैं। Nazism भी सिमिलर है, Nazism Facisim के सिद्धांत पे ही काम करता है। इनका भी यही कहना है कि यहाँ पर जो Germany है, Nazism सबसे पहले बात याद रखना Germany में हुआ था, तो इनका भी यही कहना होता है कि ये जो Nazism है ना, इनमें सिर्फ एक पार्टी होगी और उसी का नियंत्रण होगा पूरे Germany पे। ये भी मोनार्किज्म पे ही, सिद्धांत पे ही काम करते थे, ठीक है। Nazism, Nazism जो है किसके द्वारा ला, लाया गया था? Adolf Hitler के द्वारा लाया गया था, उनकी ही आइडियोलॉजी थी Nazism. इनके आइडियोलॉजी के कुछ मेन पॉइंट्स होते थे, ठीक है, चारों पॉइंट्स हम आपको बता देते हैं। Adolf Hitler था, आप लोग भी जानते होंगे कितना खतरनाक था, सेकेंड वर्ल्ड वार करवाया है ये। तो इनका बैकग्राउंड आपको मैंने बताया। ये Germany जो था फर्स्ट वर्ल्ड वार में पूरी तरीके से ये हार चुका था और इस पर उल्टी सीधे ट्रीटी ऑफ वर्साइज के तहत उल्टी सीधे कानूने, उल्टी सीधे चीज़ें लगाई गई। इनको कहा गया हज़ार से ज़्यादा सैनिक आप नहीं रख सकते हैं। इनको कहा गया जितने भी इंग्लैंड, फ्रांस, अमेरिका को लॉस हुआ है फर्स्ट वर्ल्ड वार में, उसकी पैसा जर्मनी देगा, भरपाई जर्मनी करेगा। और यही सब चार कारण थी, इनकी बैकग्राउंड थी। और यही सब कारण के कारण जर्मनी में Nazism पनपता है। जर्मनी में ये आपके हिटलर आते हैं। हिटलर पे एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे, हिटलर कौन था, इनके माता पिता का क्या नाम था, कहाँ जन्मा था, ये इतना ज़्यादा खतरनाक कैसे बन गया, इसका दिमाग कैसे काम करता था, सारी चीज़ें हम लोग अलग वीडियो में देख लेंगे। यहाँ पर बस समझिए हिटलर के आइडियोलॉजी को, Nazism टॉपिक को समझिए। तो Nazism जो है, नाजीवादी, ये भी फर्स्ट वर्ल्ड वार के दौरान ही होती है, फर्स्ट वर्ल्ड वार के ख़त्म होने के बाद ही होती है, जस्ट सिमिलर टू Facisim, फ़ासीवादी के सिमिलर ही है ये Nazism. ये भी फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद स्टार्ट होती है। और इसमें क्या होता है कि एडोल्फ हिटलर मेन हीरो होता है। Adolf Hitler फिर आगे चल के एक नाजीज पार्टी, नाजीज पार्टी का आइडियोलॉजी है Nazism. तो एडोल्फ हिटलर आगे चल के एक नाजीज पार्टी का गठन करता है। नाजीज पार्टी का जो फुल फॉर्म होता है नेशनल सोशलाइजेशन डेस्टोस एंड पार्टीज। तो इसका आप देख लीजिएगा, आपको हो सके एग्जाम में इनका फुल फॉर्म कभी कभी पूछ ले तो याद रखना है, ठीक है। फिर आगे चल करके ये 1933 में अपना ये नाजी पार्टी एडोल्फ हिटलर बनाता है। और इस एडोल्फ हिटलर का जो नाजीज पार्टी था उसका कुछ मेन आइडियोलॉजी था, मेन विचारधाराएं थे, मेन पॉइंट्स, चार पॉइंट्स देखते हैं। चारों पॉइंट से पहला था एक्सपेंशन, ठीक है। एक्सपेंशन तो समझते होंगे, अपने कंट्री की जो बाउंड्री लाइन है उसको बढ़ाना, उसको ही बोलते हैं एक्सपेंशन। तो ये चाहता था ज़्यादा से ज़्यादा देशों पे हमारा कब्जा हो और दुनिया का सबसे ज़्यादा पावरफुल जो देश है जर्मनी। इन्होंने आम जनता से ये कहा, फर्स्ट वर्ल्ड वार में हमने हारा, उसके बाद हम पे बहुत ज़्यादा अत्याचार किया गया एलाइस पावर के द्वारा, तो उसके बाद हम आपके जो खोए हुए सम्मान है उसको हम आपको वापस लौटाएंगे, आपको इज्जत दिलवाएंगे, अब आप जर्मनी में रिस्पेक्टफुली रह पाएंगे। तो इन्होंने ऐसा वादा किया और इन्होंने एक्सपेंशन की नीति अपनाई। सारे अगल बगल के यूरोप के जो देश हैं वहाँ पे हमारा कब्जा होगा, हम सबको जीत लेंगे लड़ाई कर करके। और इनको लड़ाई में बहुत ज़्यादा मन लगता था, एडोल्फ हिटलर को लड़ाई करने में बहुत ज़्यादा मन लगता था। दूसरा आइडियोलॉजी है रेशियल प्योरिटी। रेशियल प्योरिटी क्या होता है? रेशियल प्योरिटी का असली मतलब ये होता है, जो रेशियल, रेशियल मतलब होता है जो आर्यंस लोग थे, आर्यंस, ठीक है, जो आर्यंस लोग थे वो रेशियल प्योरिटी थे, बाकी जितने भी लोग थे वो नीचे जात के लोग थे। आर्यंस ऊंचे जात के लोग थे, बाकी सभी नीचे जात के थे। अभी रेशियल प्योरिटी, आप एक और नाम सुने होंगे, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, जात पात का जो डिस्क्रिमिनेशन होता है उसको रेशियल डिस्क्रिमिनेशन बोलते हैं। तो रेशियल प्योरिटी भी सिमिलर समझिए, जिनका खून साफ होगा वो ज़्यादा अच्छे होंगे। जैसे कि आर्यंस, आर्यंस को ये लोग सबसे ज़्यादा सुपीरियर मानते थे। आर्यंस का खून सबसे ज़्यादा अच्छा होता था, साफ होता था, सबसे ज़्यादा लाल होता था, इसलिए आर्यंस को सबसे ज़्यादा वैल्यू थी। और ये जो Germany वाले हिटलर थे उनका मानना था आर्यंस के अलावा जितने भी और कास्ट हैं, जितने भी और लोग हैं वो नीचे जात के हैं, नीचे तबके के लोग हैं और उनकी कोई वैल्यू नहीं है। रेशियल प्योरिटी का कॉन्सेप्ट समझ गए होंगे। थर्ड जो इसका आइडियोलॉजी है, विचार था हिटलर का, वो था पावर। ये दुनिया का सबसे पावरफुल कंट्री बनना चाहता था। Germany को दुनिया का सबसे पावरफुल कंट्री बनाना चाहता था, सबसे ज़्यादा बड़ा कंट्री बनाना, एक्सपेंशन करना चाहता था, ठीक है। तो पावर भी एक इनका कारण था, आइडियोलॉजी था। चौथा इनका आइडियोलॉजी था मिलिट्रिज्म। हिटलर ने सबसे ज़्यादा जो ध्यान दिया मिलिट्री पे दिया, क्योंकि हिटलर को पता था जब तक जितनी तगड़ी मिलिट्री होगी उतना ही आपका देश ज़्यादा लड़ाई करेगा और उतना ही ज़्यादा एक्सपेंशन कर सकेगा, ठीक है, उतना ही ज़्यादा आप पावरफुल दिखेंगे। जितना तगड़ा मिलिट्री उतना ज़्यादा पावरफुल, उतना ज़्यादा आप चीज़ों को जीत पाएंगे, लोगों को हरा पाएंगे युद्ध में। तो मिलिट्री पे इन्होंने काफ़ी ज़्यादा जोर डाला। और जो ट्रीटी ऑफ वर्साइल्स में कहा गया था Germany 1000 से ज़्यादा सैनिक नहीं रख सकता है, उसको नकारा। जब ये Adolf Hitler इलेक्शन जीत जाता है 1933 में, तो उसके बाद 1000 से ज़्यादा सैनिक रखने की अनुमति नहीं थी Germany को, लेकिन उसको बोला 1000 से ज़्यादा रखने की अनुमति नहीं थी, लेकिन अभी हम रखेंगे। अब इन्होंने 1000 किया, इन्होंने लाखों हजार लाखों में सैनिक रखे, इन्होंने नेवी तगड़ी कर ली, इन्होंने आर्मी तगड़ी बना ली, इन्होंने एयरक्राफ्ट वगैरह भी तगड़ी बनाया। बहुत ही ताकतवर सैनिक इन्होंने बनाया, जो कि इनको second world war में काफ़ी ज़्यादा हेल्प देता है इनकी मिलिट्री।
अब देखिए हम लोग बुक के माध्यम से समझते हैं, क्योंकि एट द एंड आपको भी पता है क्वेश्चन आपके बुक से ही बनते हैं, तो बुक की चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा जब मैंने बताया Germany में Nazism किनके द्वारा लाया जाता है, Adolf Hitler के द्वारा लाया जाता है, सारी चीज़ें देख लिए। अब बुक में आते हैं, बुक में क्या-क्या दिया गया है। तो देखिए, क्या आप दिमाग लगाइए, थोड़ा सा सोचिए, दिमाग पर जोर डालिए, क्या ये जो हिटलर है डायरेक्ट बन जाता है शासक Germany का?
जर्मनी का ये शासक डायरेक्ट बनता है या इसको भी स्ट्रगल करना पड़ेगा? तो हिटलर जो था, हिटलर को भी स्ट्रगल करना पड़ा। उस समय जर्मनी में जो राजा वगैरह थी उनको अपने रास्ते से हटाना पड़ा, जितने भी रास्ते का कांटा था हिटलर को वो हटाना पड़ा, फिर जाके हिटलर जो है आगे चल के जर्मनी का सत्ता संभालता है। तो हिटलर को भी स्ट्रगल करना पड़ा, वही सारी चीज़ें बुक में लिखी गई है। तो 1918 में फर्स्ट वर्ल्ड वार ख़त्म हो जाता है। उसके बाद जर्मनी के क्या हालत है, आपने मैंने बताया आपको क्या हालत हो गई थी, बद से बदतर। उसके बाद उस समय जो राजा थे प्रिंस मैक्स थे, वहाँ के जर्मनी के राजा थे, जो कि चांसलर थे। जर्मनी के राजा को चांसलर कहा जाता था। ओके, तो उस समय जर्मनी में चांसलर जो थे प्रिंस मैक्स थे। तो प्रिंस मैक्स को काफ़ी आलोचना झेलनी पड़ी। आलोचना इसलिए झेलनी पड़ी क्योंकि फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद वर्साई की संधि हुई थी, ट्रीटी ऑफ वर्साइल्स हुआ था, उसमें जर्मनी पे काफ़ी ज़्यादा अत्याचार किया गया था। तो जर्मनी वाले जो आम जनताएं थे, आम लोग थे, उन्होंने क्या कहा कि आप कैसे ये वर्साई की संधि मान सकते हैं, ये ट्रीटी पे आप साइन कैसे कर सकते हैं, आप एग्री कैसे कर लिए इस ट्रीटी को। तो सभी लोग आवाज़ उठाने लगे, आम जनता प्रिंस मैक्स को आवाज़ उठाने लगे। प्रिंस मैक्स के खिलाफ आवाज़ उठाने वाला सबसे आगे जो था कैसर था, कैसर। तो ये आवाज़ उठाया, बोला आप कैसे ट्रीटी ऑफ वर्साई को मान सकते हैं, हमारे देश के लिए क्या ये अच्छा है? एक हज़ार से ज़्यादा सैनिक हम लोग रख नहीं सकते, अगर कोई हम पे हमला करेगा तो एक हज़ार सैनिक क्या ही कर लेंगे। तो सैनिक भी बहुत कम रखने दिया ट्रीटी ऑफ वर्साइल्स के अंतर्गत, पैसा भी जा रहा है बाहर, हम लोग भुखमरी से मर रहे हैं। तो आम जनता वगैरह सवाल उठाने लगी प्रिंस मैक्स में। सबसे आगे थे कैसर। तो कैसर आवाज़ उठाएगा तो राजा के पास पावर है ना, अभी राजा कैसर के साथ क्या करता है, जेल वगैरह में इसको डाल देता है। और आगे लिखा गया है, he was known into the favour of more democratic form of government in which parliament had a more power. Prince Max जो था वो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट पे विश्वास रखता था, जिसमें पार्लियामेंट की सबसे ज़्यादा अधिकता होती थी, मिनिस्टर वगैरह की ज़्यादा अधिकता होती थी। तो डेमोक्रेटिक टाइप का ये प्रिंस मैक्स था। लेकिन उसके बाद जो जनता थी पगलाई हुई थी, गरमाई हुई थी। तो अब हम लोग नेक्स्ट लाइन को समझते हैं। नेक्स्ट लाइन में लिखा गया है, ये जो प्रिंस मैक्स था, इन्होंने जितनी सारी चीज़ें करी, इन्होंने जो आवाज़ उठा रहा था उसके खिलाफ इन्होंने एक्शन जो लिया बिल्कुल गलत था। फिर आगे जो है इनका समय ख़त्म हो जाता है, बोले तो इनका ग-, खराब दिन शुरू हो गया था, उल्टी गिनती इन्होंने शुरू कर दी थी, यमराज का बुलावा आ चुका था इनका, क्योंकि पब्लिक लोग गरमाई हुई थी। इनको प्रिंस मैक्स को रिज़ाइन करना पड़ा, अपनी सत्ता से हाथ धोना पड़ा। लोगों ने इनका ऐसा मजबूर कर दिया कि रिज़ाइन करने की नौबत आ गई। और रिज़ाइन जब किया था तो कैसर को इन्होंने बंदी बनाया था। कैसर भी भाग जाता है, एस्केप हो जाता है, कहाँ हॉलैंड चला जाता है। फ्रेडरिक इवर्ट, फ्रेडरिक इवर्ट जो आते हैं फिर वो आगे चल के हेड ऑफ द गवर्नमेंट बनते हैं, ठीक है, प्रिंस मैक्स के जाने के बाद। और ये डेमो सोशल डेमोक्रेट पार्टी, इनका पार्टी का नाम है left wing social democrat party, party का नाम याद रखिएगा। इनका पार्टी आगे चल के सत्ता में आता है, फिर ये आगे हेड ऑफ द गवर्नमेंट बनते हैं। फिर आगे का समय आता है 1919। 1919 में क्या होता है, एक जनरल इलेक्शन होता है। देखिए जर्मनी में पहले भी इलेक्शन हुआ करते थे, लेकिन 1919 में एक इलेक्शन हुआ जिसको बोला जाता है कंप्लीट इलेक्शन। जनवरी 1919 general election was held, the first complete democratic on ever to take place in Germany. पहली बार कोई लोकतांत्रिक इलेक्शन, कंप्लीट लोकतांत्रिक इलेक्शन देखी गई 1919 में, जनवरी 1919 में। And Ebert become the first president of the Republic German. कहने का मतलब है फिर आगे चलकर जो इवर्ट है वो आगे चल के जर्मनी का पहला प्रेसिडेंट बनता है। क्वेश्चन बनता है एग्जाम में, who was the first president of the Republic German, तो इवर्ट ही बनता है। और इवर्ट जो था बिल्कुल बिल्कुल सेम था आपके प्रिंस मैक्स की तरह, ये भी डेमोक्रेसी में बिलीव करता था, लोकतंत्र में बिलीव करता था। फिर धीरे ही धीरे ये जो नया नया गवर्नमेंट बना था इवर्ट का, वो द न्यू गवर्नमेंट पॉपुलर हो जाता है जर्मन में, सभी जर्मनी वाले लोग में। और इसकी जो विपक्षी पार्टी थी, देखिए इनका जो पार्टी था ये डेमोक्रेसी को फॉलो करती थी, तो इनका जो पार्टी था डेमोक्रेटिक पार्टी था। और साथ ही साथ इनके जो विपक्षी नेताएं थे, विपक्षी पार्टीज थी, वो कम्युनिस्ट पार्टी थी। इन्होंने क्या करा, कम्युनिस्ट पार्टी ने जब इलेक्शन से पहले, before the election, attempting to seize the power in Spartacist rising, जनवरी 1919 में इन्होंने कुछ पावर्स वगैरह अपने हाथ में लेना चाहा, सीज करना चाहा। Then move to the next line. उसके बाद 1920 में देखिए द राइट विंग एनिमीज, इन्होंने बर्लिन को ऑक्यूपाई कर लिया, जो कि बहुत ही गलत था, मतलब बहुत ही हरासिंग था। द गवर्नमेंट एनी हाउ इस सभी समस्या प्रॉब्लम से अपने आप को सर्वाइव करा, बचाया इस थ्रेट से। उसके आगे हम लोग पढ़ते हैं हिटलर के बारे में। हिटलर क्योंकि मेन चीज़ जो है Nazism में हिटलर ही है। जब 1919 ख़त्म होने वाला था, बाय द एंड ऑफ 1919, वहाँ पे जर्मनी में एक नए कॉन्स्टिट्यूशन की निर्माण की जाती है जिसको हम लोग बेमर कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं। बेमर कॉन्स्टिट्यूशन, देखिए नेशनल असेंबली पार्लियामेंट के द्वारा एक नए कॉन्स्टिट्यूशन की शुरुआत की गई, बेमर कॉन्स्टिट्यूशन। और बेमर कॉन्स्टिट्यूशन का नाम रखा गया बेमर रिपब्लिक। जैसे हमारा संविधान है तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं, उसी तरीके से इनके कॉन्स्टिट्यूशन को बेमर रिपब्लिक कहते हैं। तो ये नया नया बना था और इसका बहिष्कार खुलकर किसने किया, अपने हिटलर ने किया।
तो ये 1919 में बना था बेमर कॉन्स्टिट्यूशन और 1933 तक रहता है। और the great depression last videos में हमने देखी थी ग्रेट डिप्रेशन क्या होता है, अमेरिका में ग्रेट डिप्रेशन कैसे आता है और पूरे वर्ल्ड में इकोनॉमिक डिप्रेशन, ग्रेट डिप्रेशन कैसे आता है। वो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में है, जा कर के एक बार ज़रूर चेक करें। तो ये जो बेमर नया नया कॉन्स्टिट्यूशन बना था नेशनल असेंबली पार्लियामेंट के द्वारा, वो 1919 से लेकर के 1933 तक रहता है। और इसका बहिष्कार करने के लिए हिटलर फिर आता है और क्या करता है, हिटलर इमरजेंसी लगा देता है पूरे पूरे जर्मनी में इमरजेंसी लगा करके ये जो नया नया कॉन्स्टिट्यूशन बनता है उसमें आग लगवा देता है, पूरे की पूरी जल जलाकर राख कर देता है इस कॉन्स्टिट्यूशन, इस संविधान को।
ये सभी कारणों से जो आपका संविधान है वो तो जल के राख ही हो गया और जो गवर्नमेंट है वो भी कोलैप्स कर गई, ये सारी सिचुएशन से बाहर ही नहीं निकल पाई। फिर Adolf Hitler जो था वो अपना जो Nazism था उसका प्रचार वगैरह करने लगा, लोगों को फॉलो करने के लिए कहने लगा और लोगों से झूठे झूठे वादे कह रहे कि आपको आपके खोए हुए सम्मान, इज्जत, रिस्पेक्ट को वापस करेंगे, जर्मनी को हम लोग बहुत ही आगे लेके जाएंगे, जर्मनी को हम लोग बहुत ही डेवलप करेंगे। ऐसे ऐसे वादे किया जर्मनी वाले लोग से हिटलर ने। तो जर्मनी वाले लोग ने भी विश्वास करा हिटलर का, साथ दिया हिटलर का।
फिर फाइनली हिटलर के पास पावर आ जाती है। हिटलर जो है 1933 में प्रेसिडेंट जो वहाँ के होते हैं हिंडनबर्ग, वो हिटलर को चांसलर बना देते हैं 1933 में।
फिर जैसे ही हिटलर चांसलर बनता है अपना जलवा दिखाना शुरू कर देता है।
तो ये जो हिटलर था ना, ये आवाज़ उठाया करता था सत्ता के खिलाफ। उस समय जो भी सरकार थी जर्मनी में उसके खिलाफ ये अपना आवाज़ उठाता था और अपने Nazism को प्रमोट करता था। सारे लोगों को बोलता था Nazism को फॉलो करे, बाकी सरकार को बहिष्कार करे। तो ये सभी चीज़ें देख करके सरकार तो इसके खिलाफ एक्शन लेगी, हिटलर के खिलाफ एक्शन लेती है, हिटलर को ढूंढने लगती है कहाँ है हिटलर। तो हिटलर जाके छुप के भाग जाता है और ये जाके छुप जाता है यहूदी के घर में। यहूदी के घर में जाके छुपता है तो यहूदी जो होता है वो बकलोल होता है, वो जाके बता देता है सरकार को कि हिटलर मेरे घर में छुपा हुआ है। तो सरकार आती है और हिटलर को पकड़ के बंदी बना लेती है और बंदी बना के जेल में डाल देती है। जेल में जाके ये अपना एक आत्मकथा लिखता है। उस किताब का नाम रखा मेरा संघर्ष। मेरा संघर्ष को जर्मनी में माइन कॉम्फ रखते हैं। माइन कॉम्फ आप सर्च करिएगा यूट्यूब पर देख लीजिएगा किताब कैसा था। उसमें अपनी जो जेल में बिताई गई समय था हिटलर, उसका वर्णन करता है। फिर आगे चल के ये जेल से बाहर निकलता है। जेल से जब बाहर ये निकलता है तो यहूदी से बदला लेता है, क्योंकि यहूदी ने ही इसको जेल में पहुंचाया था। यहूदी अगर सरकार को जाके नहीं बताता कि उसके घर में छुपा हुआ है तो क्या हिटलर जेल जाता? नहीं जाता। फिर जैसे ही जेल से बाहर निकलता है, ये 60 लाख यहूदियों को गंदे जो गैस होती है, जहरीली गैस से एक गोदाम में सभी यहूदियों को ठूसता है और वहाँ पर जहरीले गैस छोड़ देता है, उससे मौत हो जाती है। इस तरह से हिटलर अपना बदला ले लेता है।
चांसलर बनते ही ये डेमोक्रेसी पूरे तरीके से ख़त्म करता है। इसको डेमोक्रेसी बिल्कुल भी पसंद नहीं था, इनको Nazism पसंद था। हिटलर Nazism लाता है, डेमोक्रेसी हटाता है। और जो हिटलर है पूरी तरीके से, हिटलर पूरी तरीके से जो वर्साई की संधि हुई थी फर्स्ट वर्ल्ड वार के लास्ट में, वर्साई की संधि को पूरे तरीके से मानने से इनकार कर दिया। तो जब जैसे ही हिटलर सत्ता में आता है, उसके हाथ में पावर आ गई। जब पावर आ गई तो जर्मनी को अपने तरीके से हिटलर चलाने लगता है। हिटलर जो है सैनिक हज़ार जो था ना पहले, उसको लाख में तब्दील कर देता है। हिटलर इतना बढ़िया मिलिट्री बनाता है, इसका जो मान लीजिए तीनों डिपार्टमेंट बहुत ही अच्छा बना देता है। इसका जो थल सेना है, वायु सेना है एंड जल सेना है, तीनों का तीनों एकदम ए वन बनाता है और सबसे तगड़ा बनाता है, जो कि इनको सेकेंड वर्ल्ड वार में आगे चल के बहुत ही हेल्प करता है। वहाँ के एक रहने वाले थे आर हेंस, उनका कहना था कि जर्मनी मतलब हिटलर और हिटलर मतलब जर्मनी। वंस अगेन बोलता हूँ, जर्मनी मतलब हिटलर, हिटलर मतलब जर्मनी। कहने का मतलब ये हुआ, जो हिटलर के प्रति वचनबद्ध है, जो हिटलर की बातें मानता है, जो हिटलर को सपोर्ट करता है, वो जर्मनी को भी सपोर्ट करता है। जो हिटलर को सपोर्ट नहीं करता है वो जर्मनी को भी सपोर्ट नहीं करता है। हिटलर ने वाइसराय की संधि को पूरी तरीके से मानने से इनकार कर दिया और उसको तोड़ दिया और उसने अपने मिलिट्री वगैरह बहुत ही ज़्यादा तगड़ी बनाई। उसने अपने एयरक्राफ्ट जो होती है लड़ाकू विमान, उन्होंने बहुत तगड़ी बनाई। एक क्वेश्चन एग्जाम में ऐसे पूछा जाएगा आपसे, हिटलर के द्वारा जो जहाज़ें बनाई गई थी, लड़ाकू जहाज़ बनाई गई थी, उसका नाम क्या है? तो उसका नाम होता है लुफ्तवाक। लिख लीजिएगा, लुफ्तवाक उसका नाम होता है। उस जहाज़ को नाम रखा था उसने, लुफ्तवाक जहाज़, जो कि सेकेंड वर्ल्ड वार में लड़ाई में शामिल होता है। और जर्मनी ने ना सिर्फ जहाज़, लड़ाकू विमान बनाए, इन्होंने सबमरीन पनडुब्बियाँ भी बनाई जो कि पानी के अंदर चलती है और बड़े से बड़े पानी वाले जहाज़ को एक सेकंड में मार गिरा देती है। तो पनडुब्बी वगैरह भी बहुत तगड़ी हिटलर ने बनाई और अपनी पनडुब्बी का जो नाम रखा यू बोट्स रखा, ठीक है, अपनी पनडुब्बी जो थी सबमरीन, उसका नाम यू बोट्स रखा। इस तरह से हिटलर ने पूरे Nazism को फैलाया और वर्साई की संधि को तोड़ा और जर्मनी को आगे ले गया। जर्मनी में ऐसा विचार लाया कि नाजीवाद ही सब कुछ है और उसके जो खिलाफ बोलेंगे वो कुछ नहीं है, और इनकी जो आइडियोलॉजी है वो आपने देखा ही, इस तरह की इनकी आइडियोलॉजी थी। तो ये रहा। उसके बाद देखिए दूसरे जो सेकेंड वर्ल्ड वार होता है, द्वितीय विश्व युद्ध, उसमें भी जर्मनी का मेन रोल रहता है। जर्मनी क्या करता है, सबसे पहले अटैक करता है फ्रांस पे। फ्रांस जस्ट बगल में है जर्मनी के, और फ्रांस से जितना भी फ्रांस ने लूटपाट मचाई थी फर्स्ट वर्ल्ड वार के ख़त्म होने पे, वर्साई की संधि का जितना फ्रांस ने फ़ायदा उठाया था,
उस सभी का बदला जर्मनी वाले हिटलर ले लेते हैं। जर्मनी फ्रांस से क्या कहते हैं ना कि जितना भी तुमने मेरा खर्चा लिया है, फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद जो जर्मनी फ्रांस का खर्चा उठा रहा था, अभी ये रिवर्स कर देता है। जर्मनी के हिटलर बोलते हैं अभी जितना भी खर्चा हुआ, जितना भी कोयला तुमने जर्मनी से लूटा है, जितना भी पैसा तुमको जर्मनी ने दिया है फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद, अभी सभी वापस करो और 10% ब्याज के साथ वापस करो। तो फ्रांस से फिर जर्मनी पैसा लेने लगता है, हिटलर पैसा मांगने लगता है और फ्रांस को देना पड़ता है, क्योंकि फ्रांस पे कब्जा किसने कर लिया था, हिटलर ने कर लिया था, फ्रांस को हरा दिया था एक दिन में ही। फिर ऐसे करते करते फिर आगे फ्रांस को बचाने इंग्लैंड आता है, इंग्लैंड बचाने आता है तो इंग्लैंड भी पिटा जाता है, इंग्लैंड को चारों तरफ से जर्मनी वाले घेर लेते हैं, ठीक है, इंग्लैंड को चारों तरफ से जर्मनी वाले को घेर लेते हैं। उसके बाद इंग्लैंड फिर से काउंटर अटैक करता है। फिर ऐसी छोटी-छोटी लड़ाई करते करते इंग्लैंड वर्सेस जर्मनी होता है, फिर सेकेंड वर्ल्ड वार का रूप ले लेता है। सेकेंड वर्ल्ड वार हम लोग समझेंगे, वहाँ पे डिस्कस करेंगे जर्मनी के हिटलर ने क्या-क्या चीज़ें करी थी, किसको पहले मारा था, कैसे स्टार्ट हुआ, कैसे ख़त्म हुआ, तो अगले वीडियोस में देखेंगे। आज सारे कॉन्सेप्ट देख लिए। अब आपसे कोई पूछेगा यह नाजीवादी, फासीवादी, facisim एंड Nazism कब तक चलता है, तो आप लोग बताइएगा। ये जब तक ये जैसे कि Nazism है, Nazism जर्मनी में किनके द्वारा लाया गया था, एडोल्फ हिटलर के द्वारा लाया गया था। एडोल्फ हिटलर जब मरते हैं उसी के साथ ये Nazism ख़त्म हो जाता है। और facisim जो है, जो आपका फासीवादी है, जो इटली में आया था, वो मुसोलिनी जब मरता है तो मुसोलिनी के साथ, मुसोलिनी कब मरता है, 1945, 28 अप्रैल 1945 में मुसोलिनी मरता है, उसी के साथ ये facisim फ़ासीवादी ख़त्म हो जाता है। और हिटलर जब मरता है, कब मरता है, ये 30 अप्रैल 1945 को मरता है। बस दो दिन का अंतर है। 28 अप्रैल को कौन मरा, ये जो आपका मुसोलिनी है वो मरा, एंड 30 अप्रैल को कौन मरता है, 30 अप्रैल 1945 को हिटलर मरता है। हिटलर के मरते के साथ Nazism ख़त्म और facisim ख़त्म होता है किसके मरने के बाद, मुसोलिनी के मरने के बाद। I hope सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी। चार्ट है वही सारी चीज़ें मैंने जो पढ़ाई ना, वही सारी चीज़ें हैं। ये चार्ट आप लोग अपने कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक, ओके। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching my video.